हेलो, मैं आशा प्रजापति स्वागत करती हूँ आज आप सबका अपने चैनल Asha cooking corner पर। और आज मैं बनाने वाली हूँ एक बहुत ही simple सी lunch ki thali. और उसमें मैंने सबसे पहले लिए हैं ये मिर्ची, और इन मिर्ची का बनाऊँगी मैं एक बहुत ही इंस्टेंट वाला अचार। बहुत जल्दी बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट होता है खाने में। तो मैंने ये मिर्चियों को धोकर अच्छे से ले लिया है और इस तरीके से एक मिर्ची के चार हिस्से में कर दूँगी। और ये जो मिर्ची है ये मोटी वाली मिर्ची है, तो ये इतनी तीखी नहीं होती है। अब मैं एक पैन में चढ़ा दूँगी। एक पैन में मैंने डाला धनिया, एक चम्मच मैंने धनिया लिया है। उसके बाद आधी चम्मच मैंने ली है मेथी दाना, उसके बाद आधा चम्मच सरसों, उसके बाद आधा चम्मच और सॉरी एक चम्मच मैंने लिया सौंफ और आधा चम्मच कलौंजी। और इन सबको अच्छे से मैं रोस्ट कर लूँगी। धीमी आंच पर हमें इनको रोस्ट करना है, वरना ये जल जाएंगे। और अब ये हमारे मसाले जो हैं वो भुन चुके हैं। अब मैं इनको इसके अंदर डालकर अच्छे से थोड़ा कूट लूँगी। इनको दरदरा दरदरा सा ही कूटना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। आप चाहें तो यहाँ मिक्सी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इनको हाथ से ही कूटा है। और अब मैंने डाला पैन में तेल और उसके अंदर मैंने तेल गर्म होने के बाद मिर्चियाँ डाल दी हैं। और ये मिर्चियों को अब मैं अच्छे से दो मिनट, दो तीन मिनट के लिए तेल में भून लूँगी। और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ कुछ बेसिक से मसाले, जैसे हल्दी, मिर्ची और नमक। और उसके बाद मैंने डाला इसमें हींग, अमचूर पाउडर और नमक। और इसको अच्छे से अब हम मसाले के साथ इन मिर्ची को दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है अपना जो कुटा हुआ मैंने मसाला बनाया था। ये देखिए, ये वाला मसाला जो हमने कूटा था अभी, वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। और अब इसको अच्छे से हम चला लेंगे और मिर्ची को दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे मसाले के साथ। और अब मैं इसको, इन मिर्चियों को थोड़ा देर के लिए ढककर पकाऊंगी ताकि मिर्ची जो है अच्छे से नरम हो जाए। और उसके बाद देखिए बीच बीच में इसको चलाना ज़रूरी है, वरना मिर्ची नीचे लग जाएंगी और जलने का डर रहेगा इनका, तो इसलिए इसे बीच बीच में चलाते रहें। अभी मिर्ची जो है थोड़ी सी कच्ची है, तो इसको मैं थोड़ी देर के लिए और ढककर पकाऊंगी। और जब तक मिर्ची सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हम इनको अच्छे से पकाएंगे। और उसके बाद ये देखिए दो, दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए मिर्ची जो है मेरी अच्छे से नरम हो गई हैं। और अब मैं इनको निकाल लूँगी एक बॉल के अंदर। और ये मिर्ची जो है हमारी देखिए कितनी tasty लग रही है देखने में। और ये मिर्ची तैयार हो गई हैं। और अब मैंने यहाँ पर उबाल लिए थे आलू, और अब इन आलूओं को मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। और उसके बाद मैं इनको छील लूँगी आलू को।
और इस तरह से हम आलूओं को छील लेंगे। और ये आलू मैंने छील लिए हैं। और अब मैंने ली है एक बॉल में दही। और ये दही आप घर में भी जमा सकते हैं, पर मैंने बाज़ार से ली है। तो अब देखिए, इसको अच्छे से मैं मथ लूँगी एक मथनी के साथ, और इसमें थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे। उसके बाद मैं इसके अंदर जितने भी मैंने आलू ये रखे हैं, ये इसके अंदर डाल दूँगी दही के अंदर। और फिर इसको एक बार इसमें थोड़े से मसाले हम डालेंगे, जैसे काला नमक मैंने डाला, आधा चम्मच आधा चम्मच वाइट नमक और बहुत थोड़ी सी मिर्ची, और इसको मिक्स कर लिया। उसके बाद मैंने इसके अंदर ये जीरा मैं भून रही हूँ और ये जीरा रोस्ट करके और थोड़ा ठंडा करके और फिर इसको हाथों से ही क्रश करके मैं इसके इस रायते के अंदर डाल दूँगी। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे रायते का और बहुत ही मतलब पेट को आराम देने वाला होता है ये। इससे पेट का हाजमा भी अच्छे से होता है जीरा और काले नमक से। और अब देखिए इसके अंदर हरा धनिया मैंने डाल दिया है और अब मैं उसके अंदर थोड़ा और पानी डाल रही हूँ। अगर आपको गाढ़ा रायता पसंद है तो आप पानी ना डालें और अगर आपको थोड़ा पतला रायता पसंद है तो थोड़ा पानी आप डाल सकते हैं। रायता हो गया हमारा तैयार। और अब इधर मैंने बना ली हैं रोटियाँ और ये गर्मा गर्म फूली फूली रोटियाँ जो हैं हमारी बनकर तैयार हो गई हैं। इनमें लगा दिया मैंने घी और ये हमारी जो है lunch ki thali तैयार हो गई है। इसमें मैंने सर्व कर दिया है ये मिर्ची और साथ में रायता।